नमस्कार दोस्तों, आज का जो हमारा लेक्चर है ग्रेजुएशन बूस्टर में Optimization Technique, जिसकी हम थ्योरीज पढ़ रहे हैं। तो अब तक हमने एलपीपी निपटा ली, ड्यूलिटी निपटा ली। अब दो टाइप जो लास्ट है, जो लास्ट हमारा सिलेबस है उसमें बचती है हमारी नियतन समस्याएँ और परिवहन समस्याएँ। नियतन यानी असाइनमेंट प्रॉब्लम, असाइनमेंट प्रॉब्लम, ठीक है, जिसे हम नियतन समस्याएँ कहते हैं। नियतन। दूसरी है हमारी ट्रांसपोर्टेशन प्रॉब्लम। ये दोनों आज हम पढ़ने वाले हैं, परिवहन समस्या। ये दो चीजें हैं, थोड़ा ध्यान दीजिएगा कि जो बेसिक बेसिक बातें हैं, जो थ्योरी है वो उसकी मैं बात करने वाला हूँ। देखिए, सबसे पहले नियतन समस्या क्या होती है, यहाँ से शुरू करते हैं, फिर उसका जो गणितीय रूप है वो समझते हैं, क्योंकि उसी में से ही क्वेश्चन बनते हैं। तो सबसे पहले नियतन समस्या खुद क्या है, नियतन समस्या क्या है, असाइनमेंट प्रॉब्लम क्या है। नाम देखिए बहुत अच्छा है, नाम बहुत अच्छा है, नियतन असाइनमेंट। इसका मतलब होता है कि आपको काम जो है, कुछ काम है जो आपको करवाने हैं, उसके लिए कुछ व्यक्ति हैं आपके पास जिनको आपने हायर किया है काम करवाने के लिए। एक अच्छी बात यह है कि जो काम आपके पास है सारे व्यक्ति उन काम को करना जानते हैं, यानी आप किसी भी व्यक्ति को कोई भी काम कर दे दीजिए वो कर लेगा। लेकिन एक प्रॉब्लम यह है कि एक व्यक्ति एक ही काम करेगा और एक काम आप एक ही व्यक्ति को दोगे, मतलब वन वन कनेक्शन रहेगा। मतलब ये वाला काम इस व्यक्ति को दे दिया तो उस व्यक्ति को फिर दूसरा काम आप नहीं दे सकते। एक काम एक व्यक्ति, एक व्यक्ति एक काम, ठीक है। आपके पास कार्य है, रिपीट कर रहा हूँ, कुछ काम है जो आपको बांटने हैं, कुछ कार्य है, नंबर डाल देता हूँ, number one, number two, number three, मान लीजिए तीन ही काम ले लेता हूँ, छोटा तीन कार्य है और व्यक्ति भी फिलहाल आपके पास उतने ही है, तीन ही व्यक्ति है। मान लीजिए ए व्यक्ति है, या मेरा नाम ले लीजिए अमित, विनय और मान लीजिए रमेश। हम आपके घर आए हुए हैं, आपके पास तीन काम है और हम तीन व्यक्ति हैं। हमारे खास बात यह है कि हमें जो है वो कोई भी काम दे दीजिए करना आता है। अगर आप मुझे फर्स्ट सेकंड थर्ड में से कोई भी काम देंगे मुझे वो आता है। विनय को भी आप तीनों में से कोई काम दीजिए वो भी उसको आता है, रमेश को भी आता है। लेकिन क्या होता है कि आप जानते हैं कि हर व्यक्ति की अपनी अलग-अलग क्षमता होती है, अलग-अलग कार्य करने की कुशलता होती है। उस वजह से हाँ, अगर मुझे पहला काम देंगे तो शायद मैं विनय से अच्छा कर पाऊंगा, नहीं कर पाऊंगा, या रमेश से अच्छा कर पाऊंगा, नहीं कर पाऊंगा, ये एक अलग मैटर है, है ना। उसकी एक टेबल मैं बना के दूंगा आपको, जिसमें मैं क्षमताओं के आधार पे बताऊंगा आपको कि भैया अगर मुझे पहला काम देते हो तो मैं इतने समय में पूरा कर दूंगा, और विनय को अगर ये काम दोगे तो वो इतने समय में पूरा कर देगा, रमेश इतने समय में पूरा कर देगा। उसकी एक टेबल मिलेगी आपको, ताकि आप तय कर सके कि भैया पहला काम किसको देना चाहिए, दूसरा काम किसको देना चाहिए, तीसरा काम किसको देना चाहिए। नियतन समस्या बस इसी बात की है, इसी बात की कि अब हम यहाँ पे कुछ चीज़ें स्टिक करके चलेंगे कि भैया काम चाहे आप अमित से करवा ले, चाहे विनय से करवा ले, चाहे रमेश से करा ले, काम की क्वालिटी एक जैसी है, काम की क्वालिटी एक जैसी है, बस समय का अंतर है।
अगर हम कॉम्प्लिकेटेड प्रॉब्लम में जाएं तो वहाँ तो बहुत कुछ अंतर आ जाता है, क्योंकि काम करने की क्षमता भी अलग अलग होती है, अलग अलग आदमी से कराओगे तो क्वालिटी भी अलग अलग आएगी। लेकिन फिलहाल हम बेसिक प्रॉब्लम के साथ काम कर रहे हैं। हमारे जो सिलेबस है उसमें बेसिक प्रॉब्लम है, सिर्फ समय का ही झंझट है, क्वालिटी सबकी एक है। आप अमित से काम करवाएंगे तो भी वही क्वालिटी मिलेगी आपको काम की, विनय से भी वही मिलेगी, रमेश से भी मिलेगी, बस मैटर ऑफ टाइम अलग अलग है। मतलब अगर अमित को अगर वो काम देते हो आप तो शायद वो छः घंटे में करे, विनय पाँच घंटे में कर दे, रमेश सात घंटे में कर दे, समय का फर्क है। अब आप चाहेंगे जब क्वालिटी सेम है तो फिर तो कम से कम समय में काम होना चाहिए, सही है ना। जब क्वालिटी सेम है, ध्यान से सुनिए बात, जब क्वालिटी सब सेम देने वाले हैं तो फिर तो आप ये चाहेंगे ना फटाफट काम पूरा करके दो भाई, फिर तो जो कम समय में काम पूरा करके देगा वो बढ़िया है। लेकिन यही प्रॉब्लम क्रिएट हो जाती है कि किस व्यक्ति को कौन सा काम दे। आइए एक टेबल से बात कर लेते हैं। ये एक टेबल है जिसमें मैं तीनों व्यक्तियों का जो हिसाब किताब है वो आपके सामने रखने वाला हूं कि भैया ये तो है आपके कार्य, कार्य नंबर एक, कार्य नंबर दो, कार्य नंबर तीन, और ये है वो तीन व्यक्ति जिनको आपको कार्य देना है। ये व्यक्ति है, ये कार्य है। अब यहाँ मैं लिख देता हूँ, कंफ्यूजन ना हो किसी प्रकार की, ये कार्य, ये व्यक्ति, ठीक है। अब यहाँ पे है, अगर आप पहला कार्य पहले व्यक्ति को देते हैं तो वो पाँच घंटे लेता है, अगर वही पहला कार्य बी व्यक्ति को देते हो तो छह घंटे देता है, और अगर सी व्यक्ति को देते हो तो वो पाँच घंटे देता है, ठीक है। सेकंड कार्य अगर आप ए को देते हैं तो वो चार घंटे लेता है, बी को देते हैं तो वो तीन घंटे लेता है, सी को देते हैं तो वो तीन घंटे लेता है। तीसरा कार्य अगर आप ए को देते हैं तो वो दो घंटे लेता है, बी को देते हैं तो भी वो दो घंटे लेता है, सी को देते हैं तो वो एक घंटा लेता है, ठीक है। अब क्वेश्चन ये है कि कौन से व्यक्ति को आप कौन सा काम देंगे ताकि आपका पूरा काम जो है, तीनों काम जो है वो कम से कम समय में कंप्लीट हो जाए। लेकिन बात याद रखिएगा, एक व्यक्ति एक कार्य, एक कार्य एक व्यक्ति। ऐसा ना हो कि दो कार्य एक व्यक्ति को दे दियो या दो कार्य दो व्यक्तियों को एक कार्य दे दियो, ऐसा ना होना चाहिए। वन टू वन होना चाहिए, वन टू वन, एक व्यक्ति को एक कार्य ही मिले और एक कार्य को एक व्यक्ति ही करे, दोनों साइड से वन वन होना चाहिए, है ना। ऐसा ना हो कि भाई हाँ सर देखिए एक एक काम मैंने एक एक जनों को बांट दिया, लेकिन पता चला पता चला कि आपने दो काम एक व्यक्ति को पकड़ा दिए या दो व्यक्तियों को सेम काम दे दिया, ऐसा ना हो। हर किसी के पास अपना अलग कार्य हो और हर कार्य के पास अपना अलग व्यक्ति हो, ठीक है, वन वन हो। रामलाल को कार्य नंबर तीन दे दिया तो तीन नंबर कार्य रामलाल ही करेगा, रामलाल तीन नंबर ही करेगा, तो कनेक्ट कर दो दोनों को कि भैया तू ले तेरा काम कर, ठीक है। अब क्वेश्चन यहाँ पे ये आ जाता है कि भैया काम बांटे तो कैसे बांटे, काम कैसे बांटे, ये चुनौती होती है। क्यों? अब पहला कार्य है, पहला कार्य टेबल दिखा रही है कि भैया ए भी बढ़िया कर सकता है, सी भी बढ़िया कर सकता है। हो गए कंफ्यूज कि ए को दूं या सी को दूं, क्योंकि बी तो चलो खराब है, बी तो चलो खराब है, बी को तो नहीं देना चाहिए, लेकिन ए को या सी में से किसको दूं, कंफ्यूज हो गए। जिसको भी दे दूंगा वो बुक हो जाएगा, फिर वो आगे काम नहीं लेगा। तो मान लीजिए मैंने सोचा कि भाई ठीक है ये काम करते हैं, ये काम सी को दे देते हैं, सी को दे दिया, चलिए सी को दे दिया, पहला काम खत्म, सी व्यक्ति भी खत्म, क्योंकि काम ले गया, व्यक्ति गया, दोनों बाहर।
अब दूसरे काम की बारी आई, दूसरे काम की बारी आई तो काट देते हैं इसको कि भैया तुम्हारा काम तो हो चुका, तुम कटो। काट दिया इनको कि भैया अपना तो सी को कोई नया काम मिल सकता है ना इस काम को कोई नया व्यक्ति मिल सकता है। अब आगे दूसरे काम में बोलो ये किसको बांटोगे, तो आप कहेंगे सर बी को बांट दीजिए, बी ठीक है। चलिए भाई बी को बांट देते, बी तुम ले लो ये काम। बी को ये काम बांट दिया तो बी भी फुल हो गया और ये सेकंड काम भी फुल हो गया। तीसरा काम बचा अपने आप ही ए के पास। तो टोटल टाइम कितना लगा, पाँच और तीन आठ, आठ दो दस, यानी दस घंटे में आपका काम हो रहा है। लेकिन आपको एक बात बताऊं, एक बात बताऊं, आपने गलत चुनाव किया। अगर आप इसकी बजाय, मैं दूसरा चुनाव करके दिखाता हूं आपको, ये देखिए, अगर आपने ये किया होता कि ये काम ए को दे दिया होता, बी को ये वाला काम दे दिया होता, सी को ये वाला काम दे दिया होता, तो आपका ये पूरा काम जो है ये पाँच तीन आठ और एक नौ घंटे में आपका पूरा काम निपट जाता। तो बताइए मिनिमम दस हुआ कि नौ? तो जवाब है नौ। तो बेटा ये तो बहुत छोटी टेबल है जिसमें यही कंफ्यूजन शुरू होगी। तो सोचिए पाँच बाय पाँच या दस बाय दस की टेबल हो तो फिर क्या ये काम बांटना इतना आसान होगा? ये तो सुडोकू खेलने जैसा हो जाएगा, बहुत कुछ हो जाएगा। तो यही सबसे बड़ी समस्या होती है। इसलिए हमें एक मैथमेटिकल रूप चाहिए, गणितीय रूप चाहिए, गणितीय मदद चाहिए जो हमारी इस प्रॉब्लम को आराम से सॉल्व कर सके। रिपीट कर रहा हूँ, आराम से सॉल्व कर सके, वरना ये काम नहीं करेगा। समझ गए बात? अब कैसे सॉल्व होती है, आइए इसके बारे में बात करते हैं। समझिए बात को। सबसे पहले तो हम इसका गणितीय रूप से ही बात करना शुरू करते हैं। ध्यान से सुनिएगा क्योंकि गणितीय रूप जो है वो थोड़ा सा टेढ़ा है, और गणित तो वैसे भी देखिए किसी चीज़ की गणित बनाएंगे, अब थ्योरी में समझाया तो बड़ा आराम से आपको समझ में आ गया, गणितीय रूप समझाऊंगा तो थोड़ा सा तो कॉम्प्लिकेटेड होगा ही होगा। चलिए चलिए चलिए, ये भैया आपके एन व्यक्ति है, एन कार्य है, ये ले लेता हूँ कार्य, आपके एन कार्य और आपके एन व्यक्ति, ये डॉट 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 और भी है, चिंता मत करिएगा, कम नहीं पड़ेगी। और खाने बनाने हैं तो आप स्वतंत्र है, बना लीजिएगा, ठीक है। ये है आपका कार्य नंबर एक, W one, work one, work two, work three, work four, work five and dash dash work dash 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 work N. ये है आपका पर्सन, पहला व्यक्ति, दूसरा व्यक्ति, तीसरा व्यक्ति, चौथा व्यक्ति, पांचवा व्यक्ति एंड सो ऑन एनवा व्यक्ति, ठीक है, क्लियर है। अब यहाँ पे थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा कि पहला कार्य अगर पहले व्यक्ति को देते हैं, पहला कार्य अगर पहले व्यक्ति को देते हैं तो जो भी इस खाने में होगा, जो भी नंबर उसका काम होगा, उसका नाम रख सकते हैं C one one, C one one, C one one मतलब पहला वन, पहला जो नंबर है वो तो दर्शाता है कार्य को, दूसरा नंबर दर्शाता है पर्सन को। पहले पर्सन, पहले कार्य पहले पर्सन को अगर बांटा जाता है तो वो जितना समय लेगा वो है C one one time. C for cost है, वैसे कॉस्ट का मतलब लागत से होता है, यहाँ लागत का मतलब है समय जो लग रहा है, समय जो लग रहा है उसकी बात हो रही है, जो समय लेगा वो सी वन वन, समझ गए। सी वन टू, पहला व्यक्ति को दूसरा कार्य देते हैं तो वो सी वन टू टाइम लेगा। C one three, C one four, C one five, C one six, C two one, दूसरा व्यक्ति पहला कार्य, ठीक है। अब आप टेबल बनाना सीख गए आप, एंड डैश डैश डैश। अब यहाँ पे जैसे इस खाने में क्या होगा, चौथा कार्य तीसरे व्यक्ति को दिया जाए तो सी फोर थ्री, ठीक है। तो सी आई जे का मतलब क्या हुआ, सी आई जे का मतलब हुआ आई कार्य, आई कार्य जे व्यक्ति को देने पर लिया गया समय, देने पर लगा समय, लगा। यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं है आपको? हाँ जी सर, यहाँ कोई दिक्कत नहीं। तो आपकी प्रॉब्लम तो ये होगी सी आई जे की, ठीक है। अब आपको काम बांटने हैं, काम बांटने हैं, कौन से व्यक्ति को कौन सा काम देना है उसकी दोबारा टेबल बनाइए। थोड़ा ध्यान दीजिएगा बेटा, अच्छे से सुनते जाइएगा मैं जो बोल रहा हूँ। दोबारा एक एन बाई एन की टेबल बनाइए। ऊपर आपको लागत बताई हुई है कि कौन कितना समय लेगा, वो टेबल ऊपर है आपके पास। अब यहाँ आपको क्या करना है, सेम खाना बनाना, खाने खाली छोड़ने एक बार, खाने फिल मत करिएगा, बताता हूँ खाने कैसे भरने। डब्ल्यू वन, डब्ल्यू टू दूसरा कार्य, तीसरा कार्य, चौथा कार्य, पांचवा कार्य, पहला पर्सन, दूसरा पर्सन, तीसरा पर्सन, चौथा पर्सन, पांचवा पर्सन एंड छठा पर्सन एंड सातवां पर्सन, आठवां पर्सन, डैश डैश एनवा पर्सन। बना लीजिएगा, कम पढ़ रहे हैं तो और नीचे बना लीजिएगा, ठीक है, ठीक है। अब थोड़ा सा ध्यान से सुनिएगा। पहला कार्य किसी भी व्यक्ति को जाएगा, एक व्यक्ति को जाएगा। इस टेबल में हम क्या करेंगे, इस टेबल में जिस व्यक्ति को काम दिया जाएगा वहां तो लिखेंगे वन और बाकी खानों में लिखेंगे जीरो। जीरो क्यों? देखिए समझिए बात को। अब हम क्या लिखने वाले हैं, इस टेबल का नाम तो हो गया सी आई जे टेबल, इस टेबल का नाम हो गया सी आई जे। इससे तो हमें कॉस्ट का पता चलेगा कि आई वाला कार्य जे व्यक्ति को देने पर कितना खर्चा आएगा, वो खर्चा जो है वो सी आई जे टेबल से पता चलेगा। लेकिन कौन से व्यक्ति को कौन सा काम दिया गया वो हमें एक्स आई जे टेबल बताएगी। अब एक्स आई जे टेबल जो है उसमें क्या होगा, उसमें दो ही नंबर आएंगे, या तो जीरो आएगा या वन आएगा, जीरो या वन। जीरो आने का मतलब है कि आई कार्य जे व्यक्ति को नहीं दिया गया, आई कार्य जे व्यक्ति को नहीं दिया गया, क्योंकि या तो काम दिया जाएगा या नहीं दिया जाएगा। जे व्यक्ति को नहीं दिया गया, जीरो लिखा हुआ है तो समझ जाइए कि ये काम इसको नहीं दिया गया, और एक लिखा हुआ है तो आई कार्य जे व्यक्ति को दिया गया, आई कार्य जे व्यक्ति को दिया गया। समझ रहे बातों को? ये दो ही तो होगा ना, या तो आप ये वाला कार्य उस व्यक्ति को दोगे या नहीं दोगे, सीधी सी बात है, या तो जीरो आएगा या वन आएगा। लेकिन जो कार्य है वो किसी ना किसी को तो दोगे। अब डब्ल्यू वन कार्य है, डब्ल्यू वन कार्य चलो आपको पसंद नहीं आया, पी वन, पी वन आपको नहीं जचा, कोई बात नहीं, पी टू को दे दीजिए, पी टू नहीं जचा पी थ्री को दे दीजिए, पी थ्री नहीं जचा पी फोर को दे दीजिए। भाई किसी को तो दोगे, इस पंक्ति में वो काम किसी ना किसी को तो दोगे। बोला हाँ जी सर देना तो पड़ेगा, क्योंकि हर काम के लिए एक व्यक्ति है, हर काम के लिए एक व्यक्ति है। अगर आपने वो काम जो है किसी को भी ना दिया तो काम रह जाएगा फिर।
क्योंकि चाहे हाँ बुरा हो, भला हो, अच्छा हो, बहुत हो, कुछ भी हो, काम आपको बांटना पड़ेगा, क्योंकि पांच काम है और पांच ही व्यक्ति है, तो ना तो कार्य छूट सकता है ना व्यक्ति छूट सकता है, तो कार्य तो किसी न किसी के खाते में जाएगा जाएगा। तो जिस भी खाते में जाएगा, ध्यान से सुनिए बेटा, जिस भी खाते में जाएगा, व्हाट एवर भी, जो आपकी मर्जी हो जिसको दो, आपको जो सेट ले किसी को तो दोगे, किसी को तो दोगे, जिसको दोगे उस खाने में लिख दीजिए वन, और बाकी में तो आपको जीरो लिखना ही पड़ेगा, क्योंकि एक काम दो आदमी को दे नहीं सकते, तो बाकी सब में क्या आएगा, जीरो। तो एक पंक्ति में सिवाय एक वन आएगा, बाकी सब जीरो आएंगे। बात पकड़ी, बात पकड़ी, बात पकड़ी, क्योंकि एक कार्य एक व्यक्ति को मिलेगा तो उस वो जो कार्य है वो किसी एक व्यक्ति जिसको दिया गया उस खाने में वन आएगा, बाकी सब में जीरो आएगा। रिपीट कर रहा हूं, अब ये व्यक्ति को जब ये काम मिल गया तो इसको वो और काम थोड़ी मिल सकता है, तो बाकी सब जीरो। पकड़े पकड़ो, समझो बात को। मैंने क्या कहा था, एक कार्य एक व्यक्ति को मिलेगा और जिस व्यक्ति को कार्य मिल गया, व्यक्ति को कार्य मिल गया ना, वो फुल हो गया, अब उसको थोड़ी और काम दोगे। अब दोबारा अगर यहाँ पे आप और वन लिख देते हो तो यहाँ वन लिखने का मतलब पी फोर व्यक्ति को डब्ल्यू वन कार्य भी करना है और डब्ल्यू थ्री भी करना है, तो एक व्यक्ति को दो कार्य थोड़ी करवाओगे आप, नहीं करवाओगे ना। तो बस इस तरीके से आप जब देखेंगे तो पूरी टेबल में क्या होगा कि हर पंक्ति का जोड़, हर पंक्ति का जोड़ वन आना चाहिए। हर पंक्ति का जोड़ वन, ध्यान से सुनिए, हर पंक्ति का जोड़ वन आने का मतलब है कि ये वाला कार्य एक ही व्यक्ति को मिला है। अगर जोड़ दो आता है इसका मतलब एक कार्य आपने दो आदमियों को बांट दिया, तभी एक और एक दो आया होगा, तभी एक और एक दो आया होगा। अगर जोड़ जीरो आता है तो इसका मतलब ये काम आपने बांटा ही नहीं, किसी को नहीं दिया, सब में जीरो आ रहा है, इसका मतलब ये काम ही नहीं दिया किसी को। तो हर पंक्ति का जोड़ कितना आना चाहिए, वन, ठीक है। और हर कॉलम का जोड़ कितना आना चाहिए, वो भी वन, ताकि पता चले कि ये वाला व्यक्ति को एक काम दिया गया। अगर इसका जोड़ जीरो आया इसका मतलब इस व्यक्ति को कोई काम नहीं दिया गया। जोड़ दो आता है इसका मतलब है इस व्यक्ति को दो काम दे दिए गए। तो हर पंक्ति का जोड़ वन होना चाहिए, हर पंक्ति का जोड़ वन होना चाहिए और हर कॉलम का जोड़ वन होना चाहिए, ठीक है। तो शर्त ये हुई, ध्यान से सुनिए बेटा, शर्त ये हुई एक्स आई जे। अब हम जानते हैं, बड़े अच्छे से जानते हैं भाई, बड़े अच्छे से जानते हैं कि पंक्तियां जो होती है, जब आप यहाँ चलते हैं तो इनकी नंबरिंग बोलेंगे जरा आप मुझे, इसकी नंबरिंग बता देंगे, इस खाने की नंबरिंग क्या है। इसकी नंबरिंग होगी सर एक्स वन वन, इसकी नंबरिंग होगी एक्स वन टू, इसकी नंबरिंग होगी X one three, X one four. जब आप रो में चलते हैं, जब आप रो में चलते हैं, जब आप रो में चलते हैं तो रो का नंबर फिक्स रहता है, सिर्फ कॉलम का नंबर चेंज होता रहता है, सही है। रो फिक्स रहती है, कॉलम चेंज होता रहता है। तो आई फिक्स रहेगा, सिर्फ जे चलेगा। जे बराबर एक से कहाँ तक, जहां तक वो कंप्लीट नहीं हो जाता, एक दो तीन चार पाँच से लेकर कहाँ तक, एन तक। ये लास्ट क्या आएगा, एक्स वन एन।
अब इसमें वन आया, इस वाले में टू आएगा। देखिए X two one two fix रहेगा। फिर अगर एक बार पंक्ति का नंबर फिक्स हो गया, इसके बाद पंक्ति का नंबर चेंज नहीं होता, फिर तो कॉलम का नंबर ही बदलता रहता है, क्योंकि पंक्ति तो यही चल रही है ना। इसी पंक्ति में तो चल रहे हो बेटा, बेटा इसी पंक्ति में तो चल रहे हो बेटा, इसी पंक्ति में तो चल रहे हो, तो पंक्ति का नंबर थोड़ी बदलेगा, सेम पंक्ति में चल रहे हो, कॉलम ही तो बदल रहा है खाली, तो कॉलम का नंबर। तो जे बराबर एक से लेकर एन तक का जोड़ करने पर वन आना चाहिए। फॉर ऑल आई, आई चाहे मैं एक लूँ, दो लूँ, तीन लूँ, कुछ भी लूँ, एक पंक्ति का जोड़ वन ही आएगा। ऐसे ही एक कॉलम का जोड़, अब इसको ध्यान दीजिए, सिग्मा एक्स आई जे। अब कॉलम वाले में क्या होता है, कॉलम वाले में आ जाइए, कॉलम वाले में आ जाइए, कॉलम वाले में आ जाइए बेटा। कॉलम वाले में आपका जो कॉलम का नंबर, क्योंकि कॉलम में चल रहे हो आप, कॉलम में चल रहे हो तो कॉलम का नंबर तो सेम रहेगा, सेम कॉलम है वो तो, लेकिन पंक्ति का नंबर चेंज होता जा रहा है क्योंकि आप नीचे आ रहे हैं, ऐसे पंक्ति चेंज हो रही है, तो एक्स आई चेंज होगा, जे फिक्स रहेगा। तो आई बराबर एक से लेकर एन तक बराबर एक फॉर ऑल जे, जे का मान चाहे कुछ भी रखें, एक दो तीन चार, हर कॉलम का जोड़ वन और हर रो का जोड़ वन। इसका मतलब है एक व्यक्ति को एक काम और एक काम को एक व्यक्ति मिला है। भाई चम गए, जम गए भैया, जम गए। ठीक है, अब हम बात करते हैं कि क्या हुआ। अब थोड़ा सा कमाल देखिए, प्रॉब्लम समझिए, अब, अब थोड़ा सा आनंद आने वाला आपको, जबरदस्त वाला। प्रॉब्लम का मैथमेटिक्स रूप देखिए, समझिए बात को कि भैया लास्ट में आपने किसको जोड़ा था? कि सर जो जो हमने चुनाव किए थे उन्हीं उन्हीं को जोड़ा था। सही है, ध्यान से सुनिए बात को, बड़ी बात को समझिए। किन को जोड़ा था? छह को, तो इस छह को, इस चार को, इन दो को, इनको तो नहीं जोड़ा आपने, इनको ही क्यों जोड़ा? बोला सर ये चुने गए थे ना, जो चुने जाते हैं उन्हीं का जोड़ होता है, क्योंकि जिसको जो काम मिला है उसी का तो जोड़ करना है। और भाई कमाल की बात कही यार, इसका मतलब जोड़ केवल उसी का होगा, जोड़ सिर्फ उसी का होगा जिसका चयन हुआ है। जो आपने चुना है कि भैया तू ये काम रख, तू ये काम रख, तू ये काम रख, जिनका चुनाव हुआ है उन्हीं का जोड़ होगा, होगा ना। तो आइए फिर बात में, आपकी ये टेबल है, आपकी ये टेबल है, और आपकी ये टेबल बताती है कि किसका चुनाव हुआ। तो इन दोनों टेबल की पहले आप किसका चुनाव हुआ कैसे पता चलेगा? भाई इस टेबल के खाने से खाने की गुणा कर दीजिए, खाना टू खाना, खाना टू खाना, मतलब पहले खाने की पहले खाने से, दूसरे खाने की दूसरे खाने से, जहां वन होगा वो अपने आप गुणा हो जाएगा, वन वाला बच जाएगा, जीरो वाला खत्म। देखो और दिमाग देखिए, इंटेलिजेंट अपन कितना जबरदस्त इंटेलिजेंट है। दोनों टेबल को खाने से खाने गुणा कर दूंगा, मैट्रिक्स वैट्रिक्स गुणा नहीं कर रहा हूं, मैट्रिक्स वैट्रिक्स कुछ नहीं है, खाना टू खाना गुणा, खाना टू खाना, सेल टू सेल गुणा, इसका पहला सेल, इसका पहला सेल गुणा। अगर सिलेक्शन हुआ हुआ है तो बच जाएगा, वरना जीरो। सी आई जे को एक्स आई जे से, अब ये लीजिए C one one C X one one से गुणा होगा, C one two X one two से गुणा होगा, C one three X one three से गुणा होगा। तो जो एक्स आई जे जिसके लिए वन है वो वाला तो बच जाएगा, जिसके लिए जीरो होगा वो काम तमाम। और सबका जोड़ करना है, सबका जोड़ करना है तो भाई लगाओ सिग्मा, सिग्मा दो क्यों सर? बेटा पंक्तियों को भी जोड़ना है और स्तंभों को भी जोड़ना है, सबको जोड़ना है, खाली पंक्तियां थोड़ी जोड़नी है, टोटल जोड़ करना है। नहीं सर आपने टोटल जोड़ किया कहाँ था? कैसे नहीं किया बेटा मैंने जोड़, देखिए इसमें भी मैंने यही किया था, इसमें मैंने क्या किया था, इसमें मैंने इसको, इनको तो मैंने वन से गुणा करता गया, जो सिलेक्ट नहीं हुए हैं उनको जीरो से गुणा करता गया, जो सिलेक्ट हुए हैं उनको एक से, और जो सिलेक्ट नहीं हुए उनको जीरो से। अब लीजिए सबका जोड़ कर दूंगा, सबका जोड़ करूंगा तो यही आएगा पाँच गुणा पाँच प्लस तीन प्लस एक, ठीक है। ये हमारा उद्देश्य हो गया। लेकिन रुक जाइए, इसको मिनिमम करना है, उद्देश्य ये नहीं है कि भैया जहां मन में आया वहां वन भर दिया, जहां मन में आया वहां जीरो भर दिया, ना, जिसका जोड़ सबसे कम आए वही आंसर है। हाँ सर ये बात भी सही है, ये बात भी आपने सही कही, सिर्फ जोड़ ही थोड़ी करना है। मैं ऐसे तो मेरे मन में जहां भरेगा वहां मैं वन लिख दूंगा, जहां मन करेगा वहां जीरो लिख दूंगा। हाँ बेटा कर सकते हो बिल्कुल, तो इससे थोड़ी हो कि वो मिनिमम हो गया। हाँ उद्देश्य ये है कि चुनाव इस तरीके से करना, आय जो आप भर रहे हो खाने, जो आप खाने भर रहे हो जिसमें किसी में वन और किसी में जीरो आप भर रहे हो, तो इस तरीके से भरिएगा बेटा कि जोड़ मिनिमम आए। लेकिन एक बात भूल ना जाना, एक बात भूल ना जाना, क्या ना भूल जाना कि भाई, कि भाई हर स्तंभ का जोड़ और हर पंक्ति का जोड़ वन ही आना चाहिए। ऐसा ना हो कि भाई पंक्ति में आप दो दो भर दो, ना बेटा, ना ना ना, ठीक है ना। आई और जे एक दो, ये याद रखिएगा। ऐसे नहीं है कि एक काम दो आदमियों को दे दें या दो काम एक आदमी को दे दें, पूरी शर्त लिखनी पड़ती है मैथ्स में। मैथ्स पढ़ रहे हैं, मजाक थोड़ी है, पूरी शर्त यही कहते हैं सब। ये है आपका काम। बात क्लियर हुई? बात क्लियर क्या कर रहे हैं, क्या उद्देश्य है आपका? देखिए गणितीय रूप बता रहे हैं, सॉल्व करना नहीं सिखाया मैंने अभी, बिना मतलब में टेंशन लेके बैठे, सॉल्व करना कब सिखाएंगे? अरे पहले मैथ तो समझो इसकी, सॉल्व करने के लिए जाके सवाल देख लो, और पढ़े हुए हैं आप लोगों ने सवाल। मैं तो मैथ्स गायब थी बीच की, उसकी जगह पूर्ति कर रहा हूँ मैं तो, जो थ्योरी गायब थी उसको क्लियर कर रहा हूँ, उसको डाल रहा हूँ बीच में कि भाई ये ऐसी थ्योरी भी थी, सीधा बॉक्स नहीं आता, सीधी टेबल नहीं आती, पहले थ्योरी आती है, वो गायब थी, उसको डाल रहा हूँ वापस। तो क्या था, क्या हुआ, आपके पास एक कॉस्ट टेबल है। कॉस्ट टेबल लागत मूल्य, हिंदी में बोल रहा हूँ इंग्लिश में बोल रहा हूँ, दोनों में समझो। कॉस्ट मतलब कि भैया वो जो समय लेगा उसकी टेबल, ठीक है। फिर आपने एक टेबल बनाई, किसको कौन कौन सा काम देना है उसकी टेबल बनाई, जिसको काम देना है वहां वन लिख दिया, जिसको नहीं देना वहां जीरो लिख दिया। फिर आपने दोनों टेबल की गुणा की और फिर देखा कि भैया आपका काम कितने समय में पूरा होगा। अब आपका उद्देश्य है कि वो जो टोटल टाइम आ रहा है, टोटल टाइम वो मिनिमम होना चाहिए, और शर्त यह है कि एक ही पंक्ति में एक ही एक होना चाहिए, मतलब एक पंक्ति का जोड़ जो आपकी भरी हुई है, जो आपने भरा है, उसका जोड़ एक एक आना चाहिए, हर पंक्ति का जोड़ एक आना चाहिए और हर कॉलम का जोड़ भी एक आना चाहिए, ताकि कंफर्म हो जाए कि एक व्यक्ति को एक काम मिला है, एक काम को एक व्यक्ति मिला है।
और ये तय करते हुए आपको न्यूनतम समय में काम पूरा करवाना, इसे असाइनमेंट प्रॉब्लम कहते हैं। अब क्वेश्चन ये है, बच्चे ये पूछेंगे कि सर ये तो थ्योरी हो गई, लेकिन ये मिनिमम पता कैसे चलेगा? मिनिमम पता चलाने के लिए हमारे पास एक जबरदस्त थ्योरम है, एक बहुत ही बहुत ही जबरदस्त थ्योरम है, जिसे कहते हैं समानयन प्रमेय। समानयन प्रमेय, रिडक्शन थ्योरम। क्या है रिडक्शन थ्योरम? देखिए समानयन थ्योरम ये कहती है कि भाई आपकी जो ये सी आई जे टेबल है, इसको एक मैट्रिक्स कह दूं एक बार, ये जो टेबल है अगर आप इसमें आपके जो मैट्रिक्स के रूपांतरण है, मतलब इसमें से ये घटा दिया, उसमें से वो जोड़ दिया, अगर ये छोटे मोटे काम अगर आप करते हो आपस में जोड़ने और घटाने वाले, अगर इसमें से कोई निश्चित संख्या, अगर आप इसमें से कोई एक निश्चित संख्या सब में से घटा देते हो या इसमें से कोई एक निश्चित संख्या सब में जोड़ देते हो, अगर आप ऐसा काम करते हो और उसके करने के बाद जो नई टेबल बनेगी उस टेबल के लिए अगर आप देखिए ये टेबल है, इसमें बड़े बड़े नंबर्स है, आपने इनको किसी नंबर सब में से पंद्रह पंद्रह घटा दिया, किसी रो में से दस दस घटा दिया, इस तरीके से आपने इसके नंबर्स को छोटा कर लिया। छोटा करने के बाद में जो टेबल आए, जो नई टेबल आए, अगर उस टेबल का आप उस टेबल के लिए चुनाव करते हैं कि भैया काम किसको देना चाहिए, उस टेबल का जो भी चुनाव होगा वो चुनाव इस टेबल पे भी काम करेगा। बात समझा? बत्ती जली। इस टेबल के साथ आप जो भी छेड़खानी करेंगे और जो नई टेबल बनेगी उस टेबल के लिए अगर आप आदमियों का चुनाव करते हैं तो वो चुनाव इसके लिए भी वैलिड है। जो शुरुआती टेबल थी ना उसके लिए भी वो वैलिड है। मतलब अगर जो लास्ट वाले टेबल के लिए जो मिनिमम है कि ये ये व्यक्ति चुनने पर सबसे कम समय लगेगा, तो पहले वाले टेबल के लिए भी वो बात सत्य है। इसका नाम है सामान्य प्रमेय। स्टेटमेंट लिखा देता हूँ, ठीक है, ये लीजिए। ये क्या कह रहा है, ध्यान से सुनिए। ये कह रहा है कि यदि नियतन समस्या की लागत मैट्रिक्स सी आई जे की किसी पंक्ति, कोई भी पंक्ति ले लें या स्तंभ ले लें, उसके प्रत्येक अवयव में से अगर आपने कुछ जोड़ दिया, कुछ घटा दिया, तो नई मैट्रिक्स बनेगी। उस नई मैट्रिक्स की को जो भी न्यूनतम करेगा, उस नई मैट्रिक्स को जो भी न्यूनतम करेगा वही न्यूनतम आपके मूल लागत को भी न्यूनतम करता है। तो चिंता मत करिए, इस तरीके से अगर आप मैट्रिक्स में कुछ जोड़ देते हैं प्रत्येक पंक्ति में, अलग अलग पंक्ति में, पहले पंक्ति में पांच जोड़ दिया या पांच घटा दिया, दूसरी पंक्ति में सात जोड़ दिया, सात घटा दिया, किसी स्तंभ में तीन जोड़ दिया, किसी अवयव में, किसी दूसरे कॉलम में कुछ और जोड़ दिया, तो इस तरीके से आप जोड़ या घटा सकते हैं। ऐसा करने के बाद आपको हर बार जो नई मैट्रिक्स मिलेगी, जो आपको सूटेबल लगे उस मैट्रिक्स को आप सॉल्व कर लीजिए, उस मैट्रिक्स पे न्यूनतम लागत दिखा लीजिए, वो न्यूनतम लागत वो वहां पे जो आप काम का बंटवारा करेंगे वो बंटवारा अगर उस टेबल के लिए उस जो अभी है आपके एट प्रेजेंट जो है उस पर वो अगर सत्य है तो उस पर भी सत्य, उस पर भी सत्य, ये बात कहते हैं। आ रही बात समझे? नहीं आ रही, चलिए समझाता हूं। ठीक है, ये देखिए, ये है तीन कार्य, W one, डब्ल्यू टू और डब्ल्यू थ्री, ये तीन पर्सन है। अब आपको इन पर्सनों को ये काम बांटना है, ठीक है ठीक है। अब इसमें क्या करना है, अभी आप चाहें तो अपने हिसाब से खुद भर सकते हैं, लेकिन मैंने वही कहा, आप अगर खुद भरेंगे तो कंफ्यूजन ये होगा कि जो आपने भर लिया, भरना कोई आसान है, बहुत आसान है। मान लीजिए मेरे मन में किया कि पहला कार्य पी वन को दे दूं, दूसरा कार्य पी टू को दे दूं, तीसरा कार्य पी थ्री को दे दूं, बांटना बहुत आसान है कि भाई एक काम करो रे, ये तो बांटना ये काम और कर सकता हूँ, चिट डाल लूँ, है ना, लिख के डालते ना, और कह दूँ आजा भाई उठा लो रे एक, उठा लो जाओ, ये जो जो काम तुम्हारे आए वो वो कर लो। लेकिन इससे क्या गारंटी है कि कम से कम समय में काम पूरा होगा? क्वेश्चन समझ रहे हैं? काम तो कैसे ही बांट सकता हूं मैं। बचपन में आप गेम खेलते थे, याद है कि भैया आप हाथ करके ताली मिलाते थे कि आ जाओ कौन करता है, अच्छा वो पहले निकल गया, वो दूसरा निकल गया, ये जो पहले निकल गया उसको पहला काम, दूसरे निकल गया, तो अब उससे चुनाव तो हो जाएगा। चुनाव तो आप हजारों तरीके से करते थे बचपन में, याद कीजिए जब आप गेम खेलते थे, पांच जने थे या चार जने थे, क्रिकेट का गेम खेलते थे, पांच जने होते थे, नंबरिंग सेट करते थे कि पहले कौन खेलेगा बाद में कौन खेलेगा, तो आप बहुत तरीके अपनाते थे नंबरिंग सेट करने के। तो नंबरिंग तो कैसे भी सेट की जा सकती है, लेकिन क्वेश्चन तो ये है कि जो आपने नंबरिंग सेट की है सही में वो न्यूनतम है, सबसे कम समय में वो काम को पूरा कर पाएंगे? बात तो यही है ना, यही प्रॉब्लम है। तो इस प्रॉब्लम को सॉल्व करना ही तो हमारा इंपॉर्टेंट हिस्सा है असाइनमेंट प्रॉब्लम। वरना क्यों मैथ्स पढ़ रहे होते हैं? उन्हीं बच्चों वाला वो जो विधियां हैं, कमर के पीछे नंबर बनाने वाले, बोल ये नंबर किसका, ये नंबर किसका, चल ये नंबर किसका, इतने में नंबर फिट हो जाते, काम बढ़ जाते। खाली काम नहीं बांटना ना, न्यूनतम समय में काम को पूरा भी करवाना है। क्लियर हुआ? चलिए अब जो इसने कहा है उसकी बात मैं बताऊं। इसने कहा है भाई एक काम करो, इसमें से आप कुछ भी जोड़ो कुछ भी घटाओ, कुछ भी जोड़ो कुछ भी घटाओ, जो नई टेबल बनेगी उसका न्यूनतम निकालो, इसका न्यूनतम निकालने में दिक्कत है तो घटा के, जैसे मुझे लगा कि इस पंक्ति के हर अवयव में से मैं दो घटा देता हूँ, क्योंकि सबसे छोटा अवयव दो है तो दो घटा दूंगा, वरना आप दो से नीचे घटाऊंगा तो माइनस में आने लग जाएगा। तो इस पंक्ति का सबसे छोटा अवयव है एक, इस पंक्ति का सबसे छोटा अवयव है दो, तो मैं ये घटा देता हूँ, इससे मुझे थोड़ी छोटी टेबल प्राप्त हो जाएगी, मतलब नंबर छोटे हो जाएंगे। घटाने से तो नंबर छोटे ही होते हैं। बोले हाँ जी सर, मैंने इनमें से पहली पंक्ति में से सब में से दो घटाया, तो जीरो तीन दो, नंबर चेंज हो रहे हैं बेटा, मैं मना नहीं कर रहा हूँ, नंबर बिल्कुल चेंज हो रहे हैं ना, मैंने कहा कि नंबर चेंज नहीं होंगे, मैं तो ये कह रहा हूँ कि जो नई टेबल बनेगी उस पर आप न्यूनतम निकाल सकते हैं अपना, और ये चुनाव करने में अब थोड़ी आपको आसानी होगी। अब देखिए, अब बहुत आसानी होगी आपको चुनाव करने में, क्योंकि जीरो आ चुके हैं आपके पास। जीरो आ चुके हैं मतलब अगर आप पहले व्यक्ति को ये वाला कार्य देते हैं तो वो जीरो समय में कर देगा, जीरो से कम समय में तो कोई पूरा कर ही नहीं सकता। तो इसका मतलब ये आदमी सही है, इस आदमी को काम बांटो, इसको सीधा दे दो, क्योंकि भाई जीरो समय में पूरा कर रहे हैं। आपके सर मजाक है कि जीरो समय में पूरा करता है क्या? तो बेटा मैं कौन सा कह रहा हूँ जीरो समय, मैं तो कह रहा हूँ मेन तो टेबल ये है हमारी, ये तो चेंज करने के बाद में रिडक्शन करने के बाद की टेबल है, ठीक है ना। तो इसमें चुनाव करना कितना आसान हो गया। जीरो वाले को काम तो भाई जो मतलब काम के हाथ ही नहीं लगा रहा, काम पूरा कर रहा है, इससे कम कौन करेगा? ऐसे लोगों को काम बांटो, ये लो ये काम इसको दे दो, ये काम इसको दे दो, टोटल समय में जीरो समय में काम पूरा। भाई वाह भाई क्या मस्त है, सबसे बढ़िया। अब चिंता मत करिए, इसका सबसे न्यूनतम क्या हुआ, जीरो बना। अब यही काम जिन जिन को दिया है वो इस टेबल में आ जाइए, वही इनके लिए भी न्यूनतम होगा। एक यहाँ था, एक यहाँ था और एक यहाँ था। डब्ल्यू वन पी वन को दीजिए, डब्ल्यू टू पी थ्री को दीजिए और डब्ल्यू थ्री पी टू को दीजिए। यानी डब्ल्यू वन कार्य आप देना है अब आपको पी वन को, सही व्यक्ति डब्ल्यू वन कार्य के लिए पी वन व्यक्ति सही रहेगा, डब्ल्यू टू के लिए पी थ्री सही रहेगा और डब्ल्यू थ्री के लिए पी टू सही रहेगा। अगर काम को न्यूनतम समय में करवाना है, और कितना समय लगेगा, मिनिमम टाइम कितना लगेगा, पाँच घंटे। मिनिमम लागत कितनी है, पाँच घंटे। हो गया ये। अब हम क्या करते हैं, अपनी टेबल को जीरो में बदलने की कोशिश करते हैं। इसे कहते हैं जीरो असाइनमेंट। जीरो असाइनमेंट, क्योंकि जीरो से कम समय में तो कोई ले ही नहीं सकता, जीरो से कम समय तो कोई ले नहीं सकता। तो आप अपनी टेबल को में खूब सारे जीरो बनाने की कोशिश करते हैं इस रिडक्शन थ्योरम की सहायता से। जैसे अभी इसमें से ये घटा दिया, कुछ और घटा देंगे, इस तरीके से घटा घटा के खूब सारे जीरो बना लेंगे और फिर जीरो का चुनाव करेंगे। जीरो समय सबसे बेस्ट समय है, क्योंकि जीरो से बाकी समय तो सब जीरो से ऊपर ही होने, तो हम जीरो वाला का चुनाव करते हैं और वो जो जीरो वाले चुनाव है जो यहाँ सही है वो वहाँ पे भी सही है, तो फिर वहाँ पे पता चल जाता है। तो ये तरीका है, इसको कहते हैं हंगेरियन मेथड। क्या कहते हैं इसको? हंगेरियन मेथड। हंगेरियन मैथमेटिशियन थे जिनके नाम पर ये मेथड है, हंगेरियन मेथड। हंगेरियन मेथड ने क्या कहा कि एक काम करो आप, रिडक्शन का भी नियम बता दिया कि कैसे करना है। सबसे पहला फर्स्ट काम जो है वो आप करिए, सबसे पहला काम आप करिए, प्रत्येक पंक्ति का न्यूनतम अवयव को घटाइए। प्रत्येक पंक्ति का न्यूनतम अवयव चुनिए, न्यूनतम अवयव चुने और उसमें से घटा दें, जैसे अभी आपने ऊपर घटाया था। हर पंक्ति में गए, पंक्ति का न्यूनतम अवयव ढूंढा कि भाई इस पंक्ति का न्यूनतम अवयव कौन सा है, तो इस पंक्ति का है दो, इसका है एक, इसका है दो, और फिर जिस पंक्ति का जो न्यूनतम अवयव उसको उसमें से घटा दो। ये बात जब पंक्तियों पे पूरी हो जाए तो प्रत्येक स्तंभ पे भी यही बात दोहराइए। अभी तो हमने पंक्ति पे ही दोहरा के छोड़ दी थी, फिर ये स्तंभ पे भी यही बात दोहराइए और जब स्तंभों पे भी दोहरा ले उसके बाद में फिर जीरो का शून्य निर्दिष्टीकरण कीजिए, मतलब जीरो का चुनाव करिए, जीरो असाइनमेंट करिए, मतलब जीरो का चुनाव करिए, और बस वो आपका आंसर आ गया। इस तरीके से ये काम करता है। और बाकी मैं यही कहूँगा कि जाके डिटेल वीडियो देखिए, डिटेल वीडियो में जाइए, वहाँ पे एक एग्जाम्पल ट्राई कर लें, या फिर एग्जाम्पल ट्राई ना कर सकें तो मैंने बहुत सारे क्वेश्चन करवा रखे हैं डॉक्टर गोखरू वाली बुक के, डॉक्टर गोखरू वाली बुक के, नवकार पब्लिकेशन वाली बुक के काफ़ी सारे क्वेश्चन मैंने असाइनमेंट के करवा रखे हैं, वो आप देख के देख लीजिए, सारे भेद खुल जाएंगे, कोई भेद नहीं बचेगा। थ्योरी की कमी थी वो मैंने भी करवा दी, बाकी अब सब कुछ कनेक्ट हो जाएगा, क्वेश्चन के साथ सब कुछ कनेक्ट हो जाएगा। ये हमारा होता है असाइनमेंट प्रॉब्लम। क्लियर हुआ?
क्लियर हुआ? हाँ जी सर, क्लियर हुआ। अब आ जाते हैं। अब इसमें एक प्रकार है जिसे कहते हैं असंतुलित असाइनमेंट प्रॉब्लम, असंतुलित नियतन समस्या, असंतुलित नियतन समस्या, इम्बैलेंस्ड असाइनमेंट प्रॉब्लम। जब ऐसा हो कि जब आपके व्यक्ति और कार्य बराबर ना हो, कार्य की संख्या और व्यक्तियों की संख्या बराबर ना हो, तो अगर व्यक्ति ज़्यादा है तो एक व्यक्ति को खाली छोड़ना होगा, और अगर कार्य ज़्यादा है तो एक कार्य को खाली छोड़ना होगा। तो ऐसी परिस्थिति जो होती है असंतुलित नियतन समस्या कहलाती है। मान लीजिए आपके पास पांच कार्य है, चार व्यक्ति है, या फिर चार कार्य है पांच व्यक्ति है, तो तो एक व्यक्ति को एक कार्य, एक कार्य एक व्यक्ति को मिलेगा, तो या तो एक एक्स्ट्रा है वो खाली रहेगा, ठीक है ना, जो एक्स्ट्रा है वो खाली रहेगा। लेकिन ऐसी प्रॉब्लम को सॉल्व करने की हमें प्रॉब्लम आती है, क्योंकि हमारी असाइनमेंट प्रॉब्लम जो होती है वो बराबर होनी चाहिए। तो हम क्या करते हैं, एक डमी जोड़ देते हैं इसके अंदर, एक डमी जोड़ देते हैं। डमी का मतलब है जीरो, जीरो वैल्यू वाला डमी होता है ना, डमी बकवास फर्जी वाला। ऐसी बस एक कॉलम या एक रो जो कम पड़ रही है वो जोड़ दिया जीरो जीरो लिख के, ताकि वो कोई इम्पैक्ट नहीं डाले। तो उसे डमी जॉब कहते हैं, डमी पर्सन कहते हैं, जिसकी जरूरत पड़ी है उसको आप ऐड कर सकते हैं। क्वेश्चन देखिए, उसमें आपको ये बात समझ में आ जाएगी। तो चलिए फिलहाल असाइनमेंट प्रॉब्लम में हमारा यही सब कुछ है, क्लियर हो गया होगा आपको, थ्योरी एकदम अच्छे से समझ में आ गई, गणितीय रूप समझ में आ गया होगा, क्योंकि छोटी छोटी बातें पूछ लेता है कि आवश्यक शर्त क्या है, गणितीय रूप क्या होता है असाइनमेंट प्रॉब्लम का। ऐसे छोटे छोटे क्वेश्चन ही यहाँ पे बनते हैं असाइनमेंट में, या फिर कोई क्वेश्चन सॉल्व करवा सकता है छोटा सा कि कौन से व्यक्ति को कौन सा कार्य देंगे ये बता दीजिए। तो बेसिक थ्योरी अगर समझ में आ गई तो क्वेश्चन अटेम्प्ट हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे है ट्रांसपोर्ट प्रॉब्लम, परिवहन समस्या, जिसे हम कहते हैं परिवहन समस्या। परिवहन समस्या का थोड़ा सा रूप अलग है, थोड़ा सा अलग है, ज़्यादा अलग तो नहीं है। परिवहन समस्या में क्या है कि हमारे पास कुछ सामान है जो कि अवेलेबल है, कुछ गोदाम है हमारे पास जिनमें माल अवेलेबल है, यूं मानिए कुछ गोदाम है जहां हमारे पास सामान अवेलेबल है, और कुछ दुकानें हैं जहां पे हमें सामान पहुंचाने हैं उनकी डिमांड के अनुसार। उन्होंने डिमांड किया भैया हमें इतना चाहिए, इतना चाहिए, इतना चाहिए, उतना आपको सामान वहां पे उनकी दुकानों पर पहुंचा देना है। रिपीट कर रहा हूं, उन दुकानों पर पहुंचा देना चाहिए। फॉर एग्जाम्पल एक टेबल से शुरू करते हैं। मान लीजिए आपके पास ये चार, चार बाय तीन की टेबल बनाता हूं मैं एक, ये चार बाय तीन की टेबल होगी। अब इस चार बाय तीन की टेबल का थोड़ा सा मतलब समझिएगा कि ये है ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट का, परिवहन शुल्क का। ये टेबल है परिवहन शुल्क की, इसे कॉस्ट टेबल, आप शॉर्ट फॉर्म में कॉस्ट टेबल कह सकते हैं, सी आई जे। इसमें क्या है, कॉस्ट लिखा हुआ है, थोड़ा समझाता हूँ अभी देखिए। सबसे पहले यहाँ नीचे होता है, ये जो है ये आपके गोदाम है, गोडाउन वन, गोडाउन टू, ये फैक्ट्रीज हो सकती है, गोडाउन हो सकता है बड़े बड़े जो होलसेलर होते हैं, वो गोडाउन में सामान रखते हैं। फिर जो आपके डिपार्टमेंटल स्टोर होते हैं उनमें सामान पहुंचाता होता है। डिपार्टमेंटल स्टोर वन टू थ्री, या आपके जो छोटे खुदरा व्यक्ति व्यापारी है जो दुकानें बाजार में दुकान लेके बैठे होते हैं, जो सामान बेचते हैं, वो है। अब गोडाउन से इनके पास माल पहुंचाना है। अब माल को पहुंचाने के लिए आपको ट्रक करना पड़ेगा, टेम्पो करना पड़ेगा, या जो भी साधन है उस साधन से आपको सामान ले जाना पड़ेगा, ले जाना पड़ेगा। गोदाम में, गोदाम में सामान रहेगा। मान लीजिए किसी भी एक चीज़ की बात कर लेते हैं, उसके कार्टून पड़े, तो गोदाम में यहाँ पे आता है अवेलेबिलिटी, उपलब्धता। उपलब्धता का मतलब कौन से गोडाउन में कितना माल पड़ा है, अवेलेबिलिटी, अवेलेबिलिटी। जैसे अगर गोडाउन वन में जाता हूँ तो वहाँ पे पच्चीस बोरियां पड़ी है गेहूं की, गेहूं की बात कर लेते हैं। पहले गोडाउन में पच्चीस बोरियां पड़ी है, दूसरे गोडाउन में पैंतालीस बोरियां पड़ी है, तीसरे गोडाउन में तीस बोरियां पड़ी है। ठीक है, तो इसका मतलब हो गया कि कुल आपके पास जो गोडाउन है उसमें जो माल पड़ा है वो है हंड्रेड। हाँ, सौ बोरियां हो गई, पच्चीस और ये कितना हो गया, पचास, सत्तर, सत्तर, तीस, सौ बोरियां आपके पास उपलब्ध है। ठीक है, अब आप गए डिपार्टमेंट स्टोरों से, उनसे पूछा उनको कितनी कितनी चाहिए, तो भैया डिपार्टमेंट स्टोर ने कहा कि भाई पहले डिपार्टमेंट स्टोर ने मुझे तो यार पंद्रह बोरियां चाहिए, पंद्रह बोरियां दे दो। और दूसरे भाई तुम्हें कितनी चाहिए, मैंने कहा मुझे बीस दे दो। ठीक है, इससे पूछा डी थ्री से बोला तुम्हें कितनी चाहिए, उसने कहा मुझे पैंतीस बोरियां चाहिए। ठीक है, और डी फोर से पूछा तुम्हें कितनी चाहिए, उसने कहा मुझे तीस चाहिए। हमने टोटल जोड़ लगाया तो पैंतीस और तीस, पैंसठ, पैंसठ और पंद्रह, अस्सी, अस्सी और बीस, सौ। इसका मतलब इनको सौ ही चाहिए। यह है डिमांड, मांग, दुकानदारों की मांग। अब आप यहाँ पे देख सकते हैं कि डिमांड और अवेलेबिलिटी बराबर है, उपलब्धता और मांग बराबर है। इसे कहते हैं संतुलित परिवहन समस्या। उपलब्धता बराबर है मांग, जितना आपके पास अवेलेबल है उतना ही आपके दुकानदार आपसे मांग रहे हैं। क्लियर है, कोई दिक्कत नहीं है। इसका मतलब है आपके गोडाउन से पूरा माल निकालना है, दुकानदार तक पहुंचाना है, क्योंकि आपके पास भी उतना ही है और पहुंचाना भी उतना ही है। इसका मतलब आपके गोडाउन में एक भी बोरी नहीं बचेगी और सबके सब संतुष्ट भी हो जाएंगे, क्योंकि इनको भी सौ चाहिए। भाई अगर इनको एक सौ पाँच चाहिए होते, आपके पास सौ होता, तो कोई तो किसी के पास तो पाँच बोरियां कम जाती, या कईयों के पास जाती, किसी का दो कम जाती, किसी का एक कम जाती, तो हो सकता है कई असंतुष्ट होते। एटलीस्ट एक तो असंतुष्ट होता ही होता, क्योंकि एक जने के तो पांच बोरी कम पड़ती ही पड़ती। या फिर आप होता, आपने कहा ऐसे दो, ऐसे एक एक, सबको नाराज करते हैं। तो ये संतुलित परिवहन समस्या में यही होता है, आपके पास उतना सामान है जितना आपको पहुंचाना है, एकदम बराबर है। अब आता है कॉस्ट का फैक्टर। कॉस्ट का फैक्टर क्या होता है? कॉस्ट का फैक्टर का मतलब होता है कि जब आप सामान पहुंचाएंगे तो जो भी आप साधन करेंगे जिससे वो सामान पहुंचाया जाएगा वो आपका पर नग, नग का मतलब होता है जैसे एक बोरी है ना, इसे एक नग कहते हैं। उसने तय कर लिया भैया मैं पाँच रुपये लूंगा। अब वो तो दूरी के हिसाब से होता है। अब जी वन गोडाउन से अगर डी वन स्टोर पे आप पहुंचाते हैं तो वो पाँच रुपये पर यूनिट लेगा, मतलब एक नग के पाँच रुपये लेगा। अगर जी वन गोडाउन से एक बोरी आप पहुंचाते हैं डी टू तक तो वो सात रुपये लेगा, क्योंकि दूरी अलग होगी, दूरी अलग होगी तो अलग रेट लगाएगा। समझ रहे हैं बातों को, अलग दूरी के अलग रेट लगते हैं।
जी से यहाँ जाते हैं तो तीन रुपये, यहाँ जाते हैं दो रुपये, ये दो रुपये लेगा, ये एक रुपये लेगा, यहाँ आठ रुपये, सात रुपये, पाँच रुपये, तीन रुपये, दो रुपये, एक रुपये, पाँच रुपये। ये आपका हिसाब किताब हो गया। अब सामान तो आपको पहुंचाना पड़ेगा। अब आप ये सोचो कि भाई इसको तो आठ रुपये लगेंगे, है ना, तो उसके बाद तो सामान नहीं पहुंचाते, तो सामान तो सबके पास ही पहुंचाना पड़ेगा। इसको पंद्रह पहुंचाने पड़ेंगे तो पंद्रह पहुंचाने पड़ेंगे, इसके बाद बीस पहुंचानी है, इसके बाद पैंतीस पहुंचानी है, इसके बाद तीस पहुंचानी है। और अगर आप सोचे खाली गोडाउन वन ठीक रहेगा, एक काम करते हैं गोडाउन वन से उठा लेते हैं सामान और गोडाउन वन से उठा के सीधा डी वन पे, तो डी वन कितना ले लेगा? गोडाउन में तो पैंतालीस यूनिट, पैंतालीस बोरे पड़े हैं, पैंतालीस बोरे में से पंद्रह बोरे ये लेगा, तीस बोरे वो तो निकालने पड़ेंगे आपको, बाकियों को पहुंचाने पड़ेंगे। तो आप इस तरीके का सिस्टम बनाना चाहते हैं कि गोडाउन से सामान निकले और कम से कम ट्रांसपोर्टेशन चार्जेस में वो सबके पास पहुंच जाए, जिसको जितना चाहिए। इसी को कहते हैं परिवहन समस्या, कम से कम चार्जेस में वो वहां पे, समझ गए बात, क्लियर हुआ आपको क्या करना है? अब यहाँ पे जो अवेलेबिलिटी है उसको हम ए आई से व्यक्त कर देते हैं, ए आई, इसको हम कह देते हैं ए वन, मतलब दूसरे गोडाउन में अवेलेबिलिटी, तीसरे गोडाउन में availability, A one, A two, A three. और जो डिमांड है उसको बी जे से व्यक्त कर लेते हैं, B one, B two, B three, B four. एक बात तो क्लियर है कि जितनी उपलब्धता है, मतलब सम ऑफ ए आई, उपलब्धताओं का जोड़, इस गोडाउन में उपलब्धता, उस गोडाउन में उपलब्धता, और जो डिमांड है वो बराबर रखना जरूरी है, जे बराबर एक से लेकर चार तक। जो उपलब्ध है A one plus A two plus A three बराबर होना चाहिए B one plus B two plus B three plus B four, जितने भी दुकानें हैं उनका जोड़, गोडाउनों का जोड़ और दुकानों का जोड़ बराबर होना चाहिए। एक बात क्लियर हुई, ठीक है। अब आप कौन सी दुकान में कितना माल पहुंचा रहे हैं उसकी एक टेबल बनाते हैं, X I J. X I J का मतलब है किस गोडाउन से किस दुकान में कितना माल आप पहुंचा रहे हैं, उसकी टेबल किस बात की है। आपने गोडाउन वन से माल उठाया, ठीक है। अब ये तो शुल्क की है, ये तो खर्चे की है कि एक बोरी पे कितने रुपए लगेगा, तो ट्रांसपोर्टेशन, बस का किराया मानिए तो किराया है। अब आपको गोडाउन वन से पहुंचाना है, गोडाउन वन में पच्चीस बोरियां पड़ी है। अब ये पच्चीस बोरियों में से आप B one, B two, B three, B four, इन चारों में से किसी भी दुकान पे आप पहुंचा सकते हैं। पूरी पच्चीस बोरी आप एक साथ पहुंचा सकते हैं, लेकिन ये इनको याद रखिए पंद्रह बोरी ले रहा है वो पंद्रह ही लेगा, वो पंद्रह से ज़्यादा नहीं लेगा, जो बीस लेगा वो बीस ही लेगा। तो अब आपको यहाँ से जो माल पहुंचाना है किसको कितना पहुंचाना, ऑब्वियसली बात है जी वन से पच्चीस बोरियां निकल सकती है, जी वन से बोरियां पच्चीस ही निकल सकती है। तो जो भी आपने जी वन से पहुंचाया, जी वन से डी वन में जितना भी माल पहुंचाया, मान लीजिए वो एक्स वन वन है, जी वन से आपने डी टू में जितना भी माल पहुंचाया वो एक्स वन टू है, X one three, X one four, X two one, X two two, X two three, X two four, X three one, X three two, X three three, X three four. वो मुझे बता दीजिए एक्स आई जे क्या हुआ। एक्स आई जे हुआ आई गोदाम से जे दुकान तक पहुंचाया गया माल। आई सोर्स से, सोर्स इसलिए कह रहा हूं कि यहां से माल उठा रहे हैं, आई सोर्स से जे डेस्टिनेशन तक पहुंचाया गया माल की मात्रा, जो सामान पहुंचाया है उसकी मात्रा। ठीक है, यहाँ वन जीरो नहीं है, यहाँ वन जीरो नहीं है। हो सकता है मैंने माना जैसे मेरे पच्चीस बोरियां थी, पच्चीस बोरियां मैंने तय कर लिया भाई पाँच इसको पहुंचाऊंगा, पाँच इसको पहुंचाऊंगा, दस इसको पहुंचाऊंगा, बीस होगी, पाँच इसको पहुंचाऊंगा, पाँच पाँच दस पाँच, टोटल पच्चीस बोरियां होगी। ठीक है ना। अब एक चीज़ का आपको ध्यान रखना होगा, एक यहाँ पे इंपॉर्टेंट ध्यान रखना होगा कि गोडाउन वन का जो जोड़ है, ये वाला जो जोड़ है, ये ए वन के बराबर होगा, ये जोड़ ए वन के बराबर होगा। बोला हाँ जी सर ये ए वन के बराबर होगा, क्योंकि गोडाउन से उतना ही तो माल निकलेगा जितना अवेलेबल है, तो गोडाउन से दुकानों पे माल उतना ही तो पहुंचेगा जितना उस गोडाउन में माल होगा। तो ये आपको याद रखना है। सिग्मा एक्स आई जे, जे बराबर एक से लेकर आपका जितना भी जे चल रहा है, सपोज कीजिए हम टेबल को एक एम गुणा एन का नाम दे दीजिए, हमारी जो टेबल है सी आई जे वो एम गुणा एन है, एम गुणा एन का मतलब है एम पंक्तियाँ और एन स्तंभ, स्तंभ एन है, तो जे का मान एक से लेकर एन तक चलेगा, इसका जोड़ ए आई जे ए आई के बराबर होना चाहिए। तथा कॉलम का जोड़, दुकानदार भी समझदार है, दुकानदार भी उतना ही लेगा जितनी उसको जरूरत है, ज़्यादा ले लेगा तो माल ख़राब हो जाएगा, तो दुकानदार का जोड़ भी ध्यान रखिएगा। दुकानदार पे जो माल पहुंचा है ये है, देखिए दुकानदार का जोड़, ये तो है गोडाउन का जोड़ जो कि ए वन के बराबर, इसका जोड़ ए टू के बराबर, इसका जोड़ ए थ्री के बराबर, और दुकानदार भी तो उतना ही माल लेगा जितने की जरूरत है, तो ये हुआ दुकानदार का जोड़ बी वन, ये इस दुकानदार का जोड़ बी टू, एक्स आई बराबर एक से लेकर एम तक बराबर बी जे, ये ध्यान रखना आपको। हो गया क्लियर, ये शर्त है। अब अब आपका जेड मिनिमम, जो मेन प्रॉब्लम है जो आप करना चाहते हैं वो है मिनिमम ऑफ जेड, किसका, जो आपकी लागत आई। लागत कैसे, वो देखिए। अब आपने एक्स वन वन माल पहुंचाया, कहाँ से, जी वन से डी वन तक, और एक माल पे कितना रुपये खर्चा आता है, पाँच रुपये। ये पाँच रुपये की जगह ये है कौन, ये है C one one. C one one का मतलब पहले गोदाम से पहली दुकान तक पहुंचाया गया माल पे लगने वाला चार्ज, लगने वाली कॉस्ट सी वन वन, और कितना माल पहुंचाया, एक्स वन वन। तो सी आई जे दुकान से ए सी आई जे के भाव से, इस भाव से एक्स आई जे सामान को पहुंचाया जाए तो कितना खर्चा हो गया, पाँच किलो सेम खरीदने, तीस के भाव से खरीदने, क्या रेट लगेंगे? दोनों की गुणा। तो आपको क्या है, एक्स आई जे माल पहुंचाना है, एक्स आई जे माल पहुंचाना है, भाव क्या है सी आई जे का, तो गुणा करते ही खर्चा हो गया C I J into X I J, total जोड़ निकाल लीजिए, सारा जोड़, ये जोड़ हो गया आपका पूरा ट्रांसपोर्टेशन चार्जेस, जो कि मिनिमम होना चाहिए। सारा माल पहुंचने के बाद कम से कम पैसे में वो वहां पे पहुंचना चाहिए। उद्देश्य है हमारा कम से कम में। आई बात क्लियर हुई? यहाँ पे टेढ़ा है थोड़ा सा लेकिन मज़ेदार है। अब आप एक काम करिए, यहाँ पे एक ब्रेक दीजिए और एक एग्जाम्पल ट्राई करिए। एग्जाम्पल देखिए, देखिए कई ये चीज़ें कहते हैं सर एग्जाम्पल करवा दो, तो फिर जो वो है हम थ्योरी पढ़ रहे हैं, अगर मैं उस थ्योरी में एग्जाम्पल कराऊँ तो वो सारा का सारा उठ के यहाँ आ जाएगा, वो फिर डिटेल वीडियो, और फिर एक एग्जाम्पल से काम चलेगा भी नहीं, क्योंकि क्वेश्चन अलग अलग टाइप के, कोई क्वेश्चन कैसा है, किसी में दो कुछ आ रहा है, किसी में कुछ और आ रहा है, तो हर टाइप के क्वेश्चन है, तो उसमें कवर नहीं हो सकते। फिर ग्रेजुएशन बूस्टर बूस्टर रहेगा ही नहीं, उसमें सिर्फ जो बेसिक बातें याद दिलानी थी, जो कमी रह रही थी या जो चीज़ें रिकॉल करनी थी कि भैया ये ये कमी है, इन चीज़ों को आप थोड़ा ध्यान से और पढ़ लीजिए, इन पर थोड़ा ध्यान दीजिए, वो आइडिया था, ये डिटेल का आइडिया नहीं था। तो इसका उद्देश्य इसी तक सीमित रहने दीजिए तो ज़्यादा ठीक रहेगा। तो इसलिए है डिटेल वीडियो में जाइए ना, वहाँ सब कुछ है, सब कुछ है डिटेल वीडियो में, जाइए वहाँ देखिए, बहुत क्वेश्चन करवाए हैं मैंने, वहाँ डिटेल में जाके देखिए, पढ़िए अच्छे से। यहाँ वो काम रहने दीजिए जो बूस्टर के लायक है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे करते हैं विधियों की बात कि इन्हें सॉल्व करने की कौन कौन सी विधियाँ हमारे पास है। वैसे तो कई विधियाँ हैं, लेकिन मोस्ट इंपॉर्टेंट जो तीन विधियाँ हैं वो एक है north west, north west corner method, जिसका मतलब ये है कि भाई जो आपका कॉर्नर है वहाँ से स्टार्ट कीजिए, नॉर्थ वेस्ट वाले, यानी सबसे पहले वाला जो आपका कॉर्नर है, नॉर्थ वेस्ट का मतलब हो गया तो उत्तरी हो गया, ये पश्चिमी हो गया, तो उत्तर पश्चिम जो होता है वो आपकी टेबल का ये वाला कोना होता है, ये वाला, इस वाले कोने से स्टार्ट करते जाइए और बढ़ते जाइए, नॉर्थ वेस्ट कॉर्नर मेथड। दूसरा होता है lowest cost entry method, cost entry method, जो सबसे लोवेस्ट कॉस्ट है, सबसे छोटा है, उस खाने को पहले भरिए, फिर उससे कम, उससे ज़्यादा वाले पे, फिर उससे ज़्यादा वाले पे, ऐसे ही सीधा टारगेट कीजिए जिसकी कॉस्ट सबसे कम है उसमें सबसे ज़्यादा माल बेचिए। तो इस तरीके से लोवेस्ट कॉस्ट एंट्री मेथड कहते हैं, लेकिन ये प्रभावी नहीं है क्योंकि शुरुआत में आप सबसे छोटे वाले को भरते हैं, ठीक है, लास्ट में आपको वो भरने पड़ते हैं जिनका किराया बहुत ज़्यादा होता है, लास्ट में आपको वो भरने पड़ते हैं जिनका किराया बहुत ज़्यादा है। फिर लगता है यार पहले थोड़ा बहुत ज़्यादा खर्च कर दिया होता तो ठीक है, जैसे हम करते हैं ना पढ़ाई करते हैं, पहले तो हम पढ़ाई का फोकस नहीं करते, लास्ट में इतना सारा पढ़ना पड़ता है कि अरे यार गड़बड़ कर ली, इससे ज़्यादा थोड़ा थोड़ा पढ़ते तो आज ज़्यादा ठीक रहता है। तो बस लोवेस्ट कॉस्ट में यही होता है, शुरुआत तो बहुत अच्छी होती है, सबसे कम चीज़ें जो है सबसे कम पढ़ाई कर रहे हैं, फिर लास्ट में सबसे ज़्यादा पढ़ाई करनी पड़ती है, फिर वो कवर भी नहीं होता, वैसे क्वेश्चन आ जाते हैं। जो इसमें सबसे इंपॉर्टेंट है वो है वोगल मेथड।
जो काफ़ी काफ़ी क्लोज रहता है आंसर के। लेकिन यहाँ पर हम जो भरते हैं, जो भी भरा जाता है, उसमें याद रखिएगा कि आप इस तरीके से अपना सामान लास्ट में जो आपका आंसर आता है वो कुछ ऐसा आता है। थोड़ा सा ध्यान दें यहाँ पे, ये ऐसा आता है कि भैया यहाँ से पाँच कट्टे पहुँचा दो, यहाँ कोई कट्टा नहीं पहुँचाना, कोई बोरा नहीं पहुँचाना, यहाँ सात पहुँचा दो, यहाँ जीरो पहुँचाओ, यहाँ तीन पहुँचाओ, यहाँ दो पहुँचा दो, यहाँ ज़ीरो, यहाँ तीन, यहाँ एक, यहाँ जीरो, यहाँ जीरो, यहाँ चार। तो इसका मतलब है कि इस वाले गोडाउन से, ये जो गोडाउन है उसके सामने जाइए, दुकान के सामने देखिए कि इस दुकान से इस गोडाउन में इतना इतना माल आपको पहुंचाना है। जैसे गोडाउन वन में गए कि भैया गोडाउन वन से आपको पाँच का जो माल है, गोडाउन वन से पाँच निकालने और पहली दुकान पे पाँच पहुंचा देने हैं। जीरो मतलब यहाँ कुछ नहीं पहुंचाना, ठीक है। अब इसमें एक चीज़ होती है, इसमें आप देखेंगे दो प्रकार के नंबर आए हैं। एक तो है जीरो, शून्य, ये देखिए एक तो आए हैं शून्य और दूसरे हैं अशून्य। दो ही चीजें हो सकती है, या तो शून्य होगा या नहीं होगा। तो दूसरे हैं आपके अशून्य। ये जो अशून्य एंट्रीज है ये बहुत इंपॉर्टेंट होती है। आपकी टेबल एम गुणा एन की है, याद रखिएगा, एम गुणा एन की मतलब एम पंक्तियां हैं और एन स्तंभ है। अब क्या होता है कि जो भरे हुए जो अशून्य खाने हैं, अशून्य खाने जिन्हें भरा हुआ खाना भी कहता है, मतलब यहाँ यहाँ माल पहुंचाना, भरा हुआ मतलब यहाँ यहाँ माल पहुंचाना, जीरो मतलब कुछ नहीं पहुंचाना। तो भरे हुए खाने, भरे हुए खाने, अरिक्त कोष्टिकाएं, अरिक्त सेल, नॉन एम्प्टी सेट, ये जीरो एस का मतलब ये तो खाली है एक तरह से, आप इसको खाली छोड़ सकते हैं। ये देखिए इसको आप खाली छोड़ सकते हैं, कई किताब वाले इसको खाली छोड़ते हैं, कई रिक्त कोष्टिकाएं, जीरो आ गया मतलब रिक्त कोष्टिका है, जीरो आ गया मतलब रिक्त कोष्टिका है, तो वो जीरो कह के छोड़ देते हैं रिक्त कोष्टिका, जिसमें आया हुआ है उसे भरी हुई कोष्टिका कहते हैं, ठीक है। तो अब आपके पास भरी हुई कोष्टिकाएं कितनी है, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, सात भरी हुई कोष्टिकाएं। भरी हुई कोष्टिकाओं की संख्या मिनिमम जो संख्या है, मिनिमम इतनी कोष्टिकाएं तो भरनी ही चाहिए, वो है m plus n minus one. इतनी कोष्टिका तो जरूर भरनी चाहिए, m plus n minus one. यानी फिलहाल इस क्वेश्चन के लिए m का मान तीन है क्योंकि तीन पंक्तियां हैं, स्तंभ चार है, तो तीन प्लस चार माइनस एक, तीन चार सात, सात में से छः, तो छह कोष्टिकाएं कम से कम भरी हुई होनी चाहिए थी, जो कि सात हो रही है तो ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन इससे कम नहीं होनी चाहिए, इससे कम नहीं होनी चाहिए, समझ रहे हैं, इससे कम नहीं होनी चाहिए, वरना आपका बीएफएस जो है, बेसिक फेजिबल सॉल्यूशन, वो विद्यमान ही नहीं होता, ये प्रॉब्लम होती। तो ये बात क्लियर हुई कि बेसिक फेजिबल सॉल्यूशन होगा, इसका मतलब ये नहीं होगा ऑप्टिमल सॉल्यूशन हो गया, कंफ्यूज मत हो जाइएगा। आपको एलपीपी में याद है बीएफएस, बीएफएस मतलब इनमें से ही कोई ना कोई आपका ऑप्टिमल सॉल्यूशन हो सकता है। तो बीएफएस का एक आंसर आपको यहाँ मिल गया है, ऐसे कई और तरीके से आप खाने भर सकते हैं, उन खानों में से ही एक आंसर आपका ओएस होगा, ऑप्टिमल सॉल्यूशन होगा।
लेकिन ऑप्टिमल सॉल्यूशन कौन सा होगा? वो होगा जिस पे आपका लागत मिनिमम आएगा, जो आपका जेड मिनिमम देगा। बात खत्म, सीधी सी बात है। भैया सारे बीएफएस निकाल लीजिए, उन सारे बीएफएस में जो सबसे कम आंसर दे वो सही है, लेकिन ये पॉसिबल नहीं है सारे बीएफएस निकालना, क्योंकि यहाँ पे बीएफएस की संख्या बहुत ज़्यादा होने वाली है, क्योंकि ये छह खाने की शर्त लगा रहा है और छह खाने हम कई तरीके से भर सकते हैं। छह क्यों? छह तो मिनिमम बता रहा है, सात भी भर सकते हैं, आठ भी भर सकते हैं। तो सारे खाने अगर भर भर के अलग अलग तरीके से भरेंगे तो बहुत सारे ऑप्शन हो जाएंगे, क्योंकि हम ऐसा नहीं करते। इसलिए हमारे पास एक और अल्टरनेटिव है जिसका नाम है optimal solution, optimal test, sorry optimal या ऑप्टिमलिटी टेस्ट, इष्टतम परीक्षण। इष्टतम परीक्षण हम क्या करते हैं, देखिए थोड़ा ध्यान से समझिएगा। हम क्या करते हैं, एक तो सही से सही टेस्ट यूज करते हैं। जैसे मैंने कहा कि ये जो दो टेस्ट हैं आपके पास, जो नॉर्थ वेस्ट है, ये है ऊपर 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 टेस्ट का ये रहा नॉर्थ वेस्ट कॉर्नर टेस्ट और लोवेस्ट कॉस्ट एंट्री। इसकी जगह वोगल मेथड जो है वो थोड़ा ज़्यादा लॉजिकल है, ज़्यादा लॉजिकल है, वो आपको जो आंसर पे पहुंचाता है वो काफ़ी हद तक सही होता है। फिर हम ऑप्टिमल टेस्ट लगाते हैं। ऑप्टिमल टेस्ट हमें बता देता है कि भैया आपका जो आंसर है वो सही है या गलत है। समझ बात? बीएफएस तो है वो, लेकिन बीएफएस है, ऑप्टिमल सॉल्यूशन है या नहीं है, ये बात ऑप्टिमल टेस्ट हमें बता देता है। इवन ऑप्टिमल टेस्ट हमें यही नहीं बताता, बल्कि करेक्शन भी बता देता है कि कहाँ पे आपको करेक्शन करना चाहिए, कौन सा खाना आपने गलत भरा है, कहाँ करेक्शन है, जिसको हम डीआईजे कहते हैं। डीआईजे टेबल जो है, जहां वो नेगेटिव होती है, वो बताता है कि ये खाना आपने गलत भरा है, यहाँ पे सुधार कीजिए, मॉडिफिकेशन कीजिए। फिर हम उसको मॉडिफाई करते हैं, बदलाव करते हैं, चेंज करते हैं, संशोधन करते हैं और दोबारा से ऑप्टिमल टेस्ट लगाते हैं। और ये प्रक्रिया बार बार करेक्शन, मॉडिफाई, ऑप्टिमल टेस्ट बार बार चलाते रहते हैं जब तक हमारा सॉल्यूशन ऑप्टिमल टेस्ट पास नहीं कर लेता। ये इस तरीके से हमारी परिवहन समस्या सॉल्व हो जाती है। इस तरीके से हमारी परिवहन समस्या सॉल्व हो जाती है। अब क्वेश्चन ये है कि सर अगर खानों की संख्या इससे कम रही तो, अगर खानों की संख्या इससे कम रही तो हमारा सॉल्यूशन जो होगा वो डीजनरेट सॉल्यूशन, अब अपभ्रष्ट हो जाएगा, अपभ्रष्ट हो जाएगा अगर इससे कम रही तो। ठीक है, फिर आप जो ऑप्टिमल टेस्ट है वो नहीं लगा पाएंगे, क्योंकि ऑप्टिमल टेस्ट के लिए आपको खानों की संख्या m plus n minus one चाहिए कम से कम, उससे ज़्यादा हो तो ठीक है, लेकिन उससे कम नहीं चलती, तो ये प्रॉब्लम आती है। तो चलिए उम्मीद करता हूँ कि अब ये बेसिक थ्योरी जो है एकदम क्लियर हो गई होगी, आपको समझ में आ गई होगी सारी बातें। अब भी कोई डाउट हो, कोई चीज़ हो ऐसी जो नहीं समझ आए तो मुझे बताइएगा, और अब जो क्वेश्चंस है वो हम करेंगे, वो दिखाऊंगा आपको कैसे पूछे जाते हैं, कैसे आते हैं, अगले लेक्चर में उनके बारे में बात करेंगे। ठीक है, फिलहाल यहाँ पे थ्योरी कंप्लीट करते हैं। धन्यवाद।